Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी के जो सेमेस्टर एग्जाम्स होंगे वो बहुत बेहतरीन तरीके से चल रहे होंगे और आप में से कई सारे ऐसे लोग हैं ना वो टॉप करने वाले हैं। और हमारे चैनल से आप जितना भी हो सके पढ़ाई करते रहो, आपके लिए कंटेंट्स की भरमार है। यहाँ पे हर एक चीज का कंटेंट आपको मिल जाएगा, लगभग सिक्स से लेके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के वीडियोस प्रेजेंट है, अच्छे से पढ़ाई करते रहो। तो दोस्तों आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग फिर से इलेवेंथ स्टैंडर्ड का जो मैथ्स सब्जेक्ट का पार्ट वन चल रहा था हमारा trigonometry, one of the most easiest chapter ऐसा मैं बोलता हूं, लेकिन बाकी लोग बोलते हैं one of the hardest chapter of eleventh standard maths. क्यों इजीएस्ट मैं बोल रहा हूं? क्योंकि यार देखो, आपने नाइन्थ में भी ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा, टेंथ में भी ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा, अब इलेवेंथ में आ गए हो तो भी ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे हो। अब ये चैप्टर्स में ना जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज होती है, ठीक है ना, साइन, कॉस, टैन, कॉट, ये चीज है ना, बस इसको अगर आप समझ लोगे, जो कि ऑलरेडी बेसिक लेक्चर्स हमने पढ़ा है इसके पहले, आज देखो चौथा लेक्चर लेकर आया हूं और इस चौथे लेक्चर के पहले तीन लेक्चर्स हो चुके हैं। अगर आपने वो लेक्चर्स देखे हैं ना तो आपको कोई परेशानी नहीं हो रही होगी और बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ रहा होगा ये चैप्टर। अब इस लेक्चर में क्या पढ़ना है? लेक्चर नंबर फोर हमारा एक्सरसाइज 2.1, जो कि ऑलरेडी पिछले लेक्चर में हमने शुरुआत किया था और I guess तीन एग्जांपल हमने सॉल्व करवाया था, दो से तीन एग्जांपल्स जिसके अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस थे, वो हम सभी ने देखा अच्छे तरीके से। और आज आगे बढ़ेंगे और ये प्रैक्टिस सेट यानी ये जो एक्सरसाइज 2.1 है इसको पूरा कंप्लीट कर देंगे, जितने भी एग्जांपल्स बचे हुए हैं हम लोग सॉल्व कर लेते हैं फटाफट से, ठीक है। तो बस आपको काम क्या करना है, वीडियो को एंड तक देखना है, अच्छे तरीके से लाइक करना है और प्यार देते रहना है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो ऑल the best, जिसके भी एग्जाम्स अच्छे जा रहे हैं कमेंट करके आप बता सकते हो, और साथ ही में मुझे आप Instagram पे अभी तक फॉलो नहीं कर सकते जरूर से कर सकते हो, इसका लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। अब देखो यहां पे अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने मिल जाते हैं, ठीक है। अब ये जो क्वेश्चंस आप देख पा रहे हो, ये जो क्वेश्चंस है बेसिकली इसमें आप लोग का कॉस, टैन, साइन जो भी है इसके फॉर्मूलेज यूज होने वाले हैं। अगर आपको फॉर्मूलेज लर्न होंगे तो आपको बहुत इजी तरीके से समझ में आ रहा होगा। तो सबसे पहले हमें ये क्वेश्चन क्या पूछा इसको हम लोग देखते हैं। क्या बोल रहा है देखो, state the signs of cos four radian. Four के ऊपर सी लिखा है, मतलब क्या है ये, ये आपको लिखा हुआ है four radian, it is not degree, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये फोर रेडियन दिया हुआ है और दूसरा आपको क्या बोल रहा है, कॉस फोर डिग्री, ठीक है। यानी कि आपको कॉस फोर रेडियन का और कॉस फोर डिग्री का इनका क्या देखना है, कंपैरिजन एक तरीके से करना है, और ये आपको बताना है कि ये दोनों में से ग्रेटर कौन सा है, मतलब बड़ा कौन सा है। तो सबसे पहले तो हम लोग को समझना पड़ेगा कि दोनों है क्या। तो मैं सबसे पहले कंसीडर करता हूं हमारा फोर रेडियन। अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे अगला जो वैल्यू है वो फोर डिग्री में दिया है। हमेशा हम लोग जो एंगल्स लेते हैं वो ज्यादातर डिग्री में लेते हैं, तो ये जो रेडियन वाले भैया है ना, इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट कर देंगे, इसको हम लोग डिग्री में कन्वर्ट करेंगे। और आप सब जानते हो डिग्री में कैसे कन्वर्ट होता है, पूरा पहला chapter angle and its measurement पूरा इसी के ऊपर बेस्ड था, करेक्ट। अब ये फोर रेडियन है, इसको अगर मुझे डिग्री में कन्वर्ट करना है, मतलब सिंपली मुझे क्या करना पड़ेगा दोस्तों, इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 180 बाय पाई से, यानी कि फोर को अगर मुझे किसमें फोर रेडियन को अगर डिग्री में कन्वर्ट करना है तो 180 बाय पाई से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, अगर आप देखोगे तो 4 मल्टीप्लाई बाय 180 अपॉन पाई, पाई का वैल्यू क्या ले सकते हो आप, 22 अपॉन 7, 3.14 जो लेना ले लो, मैं ले लेता हूं 22 अपॉन 7।
ठीक है, तो ये कैसा हो जाएगा, 4 मल्टीप्लाई बाय 180 मल्टीप्लाई बाय 7 अपॉन 22 हो जाएगा। कुछ कैंसिल आउट होता है क्या, देखो चेक करो, देखो 2 के टेबल में 2 इलेवन सा 22 होता है, 2 के टेबल में 2 90 सा 180 होता है, कट हो गया। 9 4 सा 36 मतलब 360 मल्टीप्लाई बाय 7, 360 को 7 से मल्टीप्लाई करके देखो, ठीक है, 360 को 7 से मल्टीप्लाई करो, 7 6 सा 42, 4 कैरी, 7 से 21 और 4 25, 2520 आ रहा है यहाँ पे, तो 2520 अपॉन नीचे क्या बच रहा है 11। इसको जब आप डिवाइड करोगे तो आपको एक आंसर मिलेगा, ठीक है। अब वो डिवाइड आप लोग कर लेना यार, मैं हर चीज आपको मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं करा सकता, आप इलेवेंथ में आ गए हो, ठीक है ना, तो इतना आप कर लो। हमने ये सब छोटे मोटे चीज का कैलकुलेशन पहले से हम लिख के रखते हैं ताकि आपका टाइम बचा सके, ठीक है। तो इसको जब आप डिवाइड करोगे 2520 अपॉन 11 को, तो आपका जो आंसर आ रहा है दोस्तों डिवाइड करने के बाद, जो कि आ रहा है अप्रोक्सीमेटली 229 डिग्री, मतलब आपका जो 4 रेडियन था वो क्या आ गया अभी 229 डिग्री। ये हो गया आपका सबसे पहला चीज जो आपने काम किया कि 4 रेडियन को किसमें कन्वर्ट कर लिया, डिग्री में, ये आपने सबसे पहला काम कर लिया, ठीक है। चलो यहां तक समझ में आ गया होगा सभी को, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप क्या देखना है आपको, देखो ध्यान से, ये आपका 4 रेडियन हो गया। अब मुझे एक बात बताओ कि जो आपका 4 डिग्री है ये कौन से क्वाड्रेंट में आएगा। इमेजिन करो, आपको पता है क्वाड्रेंट सिस्टम हमारा आपने देखा है, ये पहले चैप्टर में, आई मीन उससे पहले दूसरे लेक्चर्स में हमने पढ़ा है। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, सेकंड होता है, थर्ड होता है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट। पहले क्वाड्रेंट में 0 से लेके 90, दूसरे में 90 से लेके 180, तीसरे में 180 से 270 और चौथे में 270 से लेके 360 तक होता है, ठीक है। अब ये 4 डिग्री है तो ऑब्वियसली पहले क्वाड्रेंट में आएगा, तो इट लाइज इन इस क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर लाई करेगा, ठीक है। वैसे ही मुझे बताओ जो आपने अभी अभी वैल्यू निकाला 4 रेडियन का, ठीक है, 4 रेडियन का वैल्यू 229, तो 229 किसमें आएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। तो आपका जो 4 रेडियन है, ठीक है, जो 4 रेडियन है जिसको हम लोग इन शॉर्ट क्या बोल सकते हैं, 229 डिग्री भी बोल सकते हैं अप्रोक्सीमेटली। अप्रोक्सीमेटली लिखना जरूरी है क्योंकि ये पॉइंट में आ रहा है, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली लिख दो। तो ये किसमें आएगा, it lies in third quadrant, lies in third quadrant. अब यहां पे इसके हेल्प से हम लोग को क्या पता चलेगा कि अगर मैं कॉस 4 डिग्री का वैल्यू अगर मैं कैलकुलेट करने की कोशिश करूं, ठीक है ना, जो हमारा कॉस 4 डिग्री का जो वैल्यू है अगर आप देखोगे तो ये जीरो से छोटा आता है। वही अगर आप नॉर्मली कॉस 4 सॉरी 4 डिग्री का नहीं, माफ करना, 4 रेडियन का, ठीक है ना, इसको थोड़ा सा रफ करो एक मिनट, एक सेकंड, 4 रेडियन का जो 4 रेडियन है यानी कॉस 229 आप जो निकालोगे तो वो जीरो से छोटा आएगा। वही अगर आप कॉस 4 डिग्री का वैल्यू निकालोगे तो जीरो से बड़ा आएगा। तो आप डायरेक्टली अगर इसको कंपेयर करो देख के भी, क्या बोल रहा है ये, cos 4 radian is lesser than 0 and cos <coughs> cos 4 degree is greater than 0। तो यहां पे जीरो से बड़ा कौन है, 4 डिग्री, तो ऑब्वियसली वो जीरो से बड़ा है मतलब पॉजिटिव है, और ये जीरो से छोटा है मतलब निगेटिव है। तो निगेटिव और पॉजिटिव में बड़ा कौन होता है, ऑलवेज पॉजिटिव बड़ा होता है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि therefore cos 4 degree will be greater. और यही तो आपको पूछा था ना कि कौन सा दोनों में ग्रेटर है, वो आपको बताना है। तो आपका आंसर आ गया कि cos 4 degree will be better, sorry greater not better. क्या है ये, बड़ा है। करेक्ट है, समझ में आ गया बहुत बेहतरीन तरीके से। तो ये था आपका पहला example, simplest of the simplest example. लेकिन कुछ लोग इसको भी नहीं कर पाते, क्यों? क्योंकि उनको कंसेप्ट नहीं पता होता है। तो मैंने कंसेप्ट बता दिया, अब इसको एक बार प्रैक्टिस कर लेना अच्छी तरीके से, पूरा एग्जाम अगर आता है एग्जाम में तो बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। चलो हम जाते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर, मतलब सेकंड मतलब ये थर्ड था, अब अगले क्वेश्चन यानी चौथे क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं। क्या बोल रहा है फोर्थ क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन समझो क्या बोल रहा है कि state the quadrant in which theta lies, मतलब हमें बताना है कि कौन से क्वाड्रेंट में वो जो थीटा एंगल है वो लाई करता है। कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, पहले में आएगा, दूसरे में आएगा, तीसरे में आएगा, चौथे में आएगा, कुछ किसमें आएगा। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन है, बारी बारी से सॉल्व करते हैं। पहला ले रहा हूं मैं जो कि है sine theta less than zero है and tan theta greater than zero है, ये दो चीज हम लोग को दिया हुआ है, ठीक है। साइन थीटा जो है वो लेस देन जीरो है और यहाँ पे टेन थीटा जो है ग्रेटर देन जीरो है। अब यहां पे आप देखोगे, अगर आप बहुत अच्छी तरीके से समझ पा रहे होंगे, ठीक है, ये चीज देखो, ये हमारा क्वाड्रेंट है। अब आप एक चीज जानते हो कि पहले क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव होते हैं, दूसरे क्वाड्रेंट में माइनस प्लस होता है, तीसरे में माइनस माइनस होता है, चौथे में प्लस माइनस होता है। और आप एक चीज ये भी समझते हो कि हमारा ये कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, एक्स और वाई होते हैं, एक्स वाई, एक्स वाई और ये भी एक्स वाई, करेक्ट है। अब यहां पे देखो आपको बोल रहा है कि साइन थीटा जो है वो जीरो से क्या है, ये छोटा है, और टेन थीटा जो है वो जीरो से क्या है, बड़ा है, करेक्ट है, ये आपको समझ में आ रहा है। तो साइन थीटा निगेटिव होएगा, जीरो से छोटा मतलब साइन थीटा निगेटिव। और हमेशा आप एक चीज जानते हो कि साइन को कौन रिप्रेजेंट करता है, वाई, और कॉस को कौन रिप्रेजेंट करता है, एक्स। ये आपको मैंने याद करने के लिए बोला था, हमेशा याद रखना साइन को वाई रिप्रेजेंट करता है, वाई एक्सिस, और कॉस को एक्स एक्सिस रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। मुझे एक बात बताओ कि साइन मतलब वाई है, तो वाई निगेटिव आपको किसमें किसमें दिख रहा है, वाई निगेटिव आपको किसमें किसमें दिख रहा है। तो आप देखोगे कि ये रहा वाई, इसमें निगेटिव है, और ये रहा वाई, ये भी निगेटिव है, मतलब ये कौन सा क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट। तो आप क्या बोल सकते हो कि जो मेरा साइन थीटा जो लेस देन जीरो है यानी निगेटिव है, ये किसमें आएगा, लाइज इन क्वाड्रेंट, कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, कौन से क्वाड्रेंट है, थर्ड एंड फोर्थ, थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा। सिंपल, बस आपको क्या याद रखना है, ये क्वाड्रेंट सिस्टम याद रखना है जो कि ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं, करेक्ट है, ये हो गया। अब दूसरा यहां पे पूछा है टेन थीटा वाला वैल्यू, तो टेन थीटा जीरो से बड़ा, तो टेन थीटा जीरो से बड़ा कब होगा, जब पॉजिटिव होगा। तो टेन थीटा मतलब क्या होता है, sine theta by cos theta, sine theta by cos theta होता है, यानी कि वाई अपॉन एक्स होता है टेन थीटा मतलब, करेक्ट है कि नहीं, कॉन्सेप्ट बता रहा हूं दोस्तों। टेन थीटा मतलब क्या होता है, sine theta by cos theta, sine theta का मतलब वाई होता है, कॉस थीटा मतलब एक्स होता है, तो वाई बाय एक्स। तो टेन थीटा क्या चाहिए मुझे, जीरो से बड़ा मतलब पॉजिटिव चाहिए। तो पॉजिटिव कब हो सकता है, दो ही कंडीशन में हो सकता है। अगर y अपॉन एक्स में अगर आप देखोगे, देखो यहां पे ध्यान से देखना, एक सेकंड, एक सेकंड, ठीक है, एक सेकंड देखना ध्यान से देखो, y अपॉन एक्स है तो वैल्यू पॉजिटिव कब आएगा, जब दोनों के दोनों पॉजिटिव रहेंगे, प्लस अपॉन प्लस रहेगा तो वैल्यू पॉजिटिव आता है, या तो निगेटिव अपॉन निगेटिव रहेंगे तब जाके दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेंगे और आंसर पॉजिटिव आएगा। तो मतलब हमें ऐसा देखना है कि जहां पे एक्स और वाई या तो दोनों पॉजिटिव रहे या तो दोनों निगेटिव रहे, तभी मेरा टेन थीटा का वैल्यू पॉजिटिव यानी जीरो से बड़ा आएगा। तो देखो ऐसा चेक करो, ये देखो दोनों पॉजिटिव है, ये दोनों नेगेटिव है, तो ये कौन सा क्वाड्रेंट है, पहला क्वाड्रेंट है, तीसरा क्वाड्रेंट है। तो सिंपली बात ये हो गया कि tan theta is greater than zero, यानी पॉजिटिव कब आएगा, जब उसका जो क्वाड्रेंट होगा वो कहां होगा, या तो पहले में होगा फर्स्ट में, या तो वो थर्ड में होगा। करेक्ट है, समझ में आ गया कितना बेसिक सा और सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। क्लियर है? चलो इसको रफ करते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बहुत ज्यादा सिंपल था। ये हो गया पहला एग्जाम्पल, सॉरी ये हो गया हमारा पहला एग्जाम्पल, समझ में आ गया, ठीक है। अब देखो दूसरा, सेकंड वन क्या बोल रहा है, cos theta is less than zero and tan theta is greater than zero, ठीक है। देखो यहां पे cos theta zero से छोटा होना चाहिए, cos theta zero से छोटा मतलब cos theta will be negative. Cos कौन रिप्रेजेंट करता है, x represent करता है, तो x negative किसमें किसमें है, ये रहा x negative third quadrant में, और x negative किसमें, ये वाला, तो सेकंड एंड थर्ड क्वाड्रेंट में ही x मेरा नेगेटिव है, मतलब ये कहां लाई करेगा, it lies in कौन से में, सेकंड और थर्ड क्वाड्रेंट, तो सेकंड एंड थर्ड क्वाड्रेंट। कितना सिंपल है दोस्तों निकालना, है कि नहीं? लेकिन बच्चे जो होते हैं ये तक नहीं कर पाते हैं, जो एक मार्क्स के लिए आता है एग्जाम में आपके, ये तक नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि उनको पता ही नहीं होता कैसे करना है, कॉन्सेप्ट ही नहीं पता है। तो यहां पे हमारे jrtutorials की यही खास बात है कि आपको हर सब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट का भी कॉन्सेप्चुअल नॉलेज दिया जाता है, और यही चीज आपको एक बेहतर लाइफ में आगे बढ़ाएगा और अपने अच्छे परसेंटेज निकालने में प्रेरित करेगा। करेक्ट है, क्लियर है? तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू का जो अगला पार्ट है tan theta वाला, ये ऑलरेडी हमने सॉल्व कर लिया है। देखो tan theta is greater than zero, यही सेम दोबारा से क्वेश्चन पूछा है, तो इसको सॉल्व कराने की जरूरत नहीं है, फर्स्ट एंड थर्ड क्वाड्रेंट में ही आंसर आएगा। क्लियर है, समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन के भी। ये आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। अब ये क्या दिख रहा है आपको, evaluate each of the following. सबसे इजी चीज होता है इवैल्यूएट करना, बस आपको टेबल याद होना चाहिए। कौन सा वाला टेबल, साइन जीरो का value, sine thirty, sine forty five, sine sixty, sine ninety, sine one eighty, ये सब का वैल्यू ऑलरेडी मैंने आपको बताया कैसे कैलकुलेट करना है। बहुत सिंपल है, किसी चीज का वैल्यू अगर आपको नहीं पता, कोई पूछ दिया आपको कि साइन 360 का वैल्यू बताओ, कोई पूछ दिया तो कैसे कैलकुलेट करना है, बताया था ना सर्कल बना के वो क्वाड्रेंट सिस्टम, याद है कि नहीं? हम कोई भी डिग्री का, कोई भी डिग्री का हम लोग साइन कंपोनेंट कॉस कंपोनेंट निकाल सकते हैं, और अगर ये दोनों निकाल लिया तो tan cot cosec sec सब निकाल सकते हैं। करेक्ट है कि नहीं? यही खास बात है मैथ्स की ट्रिग्नोमेट्री की। तो चलो साइन थर्टी कितना होता है दोस्तों, one by two, cos forty five one by root two, correct है। tan one eighty याद है क्या आपको? tan one eighty, तो मुझे तो याद है कि जो tan one eighty दोस्तों है वो जीरो होता है, लेकिन आपको मैं बता दूं कैसे आया वन एटी, कैसे करते हैं, सर्कल क्वाड्रेंट सिस्टम। 180 मतलब क्या होगा, इसी पे आएगा, मतलब ये वाला जो लाइन है मेरा ये क्या है, ये x का कोऑर्डिनेट वन है, जीरो है, y का वैल्यू x का वन है, y का जीरो है, साइन रिप्रेजेंट करता है y को, तो साइन 180 जो होगा वो कितना होगा, जीरो होगा, करेक्ट है। cos 180 किसको रिप्रेजेंट करेगा, x को, वन। साइन अपॉन कॉस क्या होता है, जीरो अपॉन वन, टेन मतलब साइन बाय कॉस टेन होता है, तो zero upon one is nothing but zero, तो हमारा टेन वन एटी का जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, जीरो आएगा। टेन वन एटी का वैल्यू कितना आएगा, जीरो आएगा। देखा कितना मिनट, मुश्किल से पांच सेकंड लगेगा अगर आपको किसी वैल्यू नहीं पता, जैसे टेन वन एटी था, बाकी तो आपको नाइन से याद होगा कि साइन थर्टी साइन फोर्टी फाइव ये सब वैल्यू हमें याद रहता है, लेकिन वन एटी क्या होता है, टेन वन एटी क्या होता है, ये हमने सिर्फ पांच सेकंड में निकाल लिया कि टेन वन एटी का वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है, करेक्ट है। अब इसको डालो और कैलकुलेट करो, और कुछ नहीं, सिंप्लीफिकेशन करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। चलो देखो One by two plus one by root two plus zero, तो ये जीरो तो हट गया, अब कितना बच रहा है, आ, ये देखो ये टू है ना, इसको मैं कैसे लिख सकता हूं दोस्तों, अगर हम यहां पे देखेंगे तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, नीचे ये टू है ना, अब सॉरी इसको पहले यहां पे देखो, ये वन अपॉन टू है ना, तो टू को मैं कैसे लिख सकता हूं, root two multiply by root two लिख सकता हूं क्या, टू को मैं कैसे लिख सकता हूं, root two multiply by root two, बीच में प्लस है और ये आ गया रूट टू, करेक्ट है। या फिर ऐसा नहीं करना है तो एक और तरीका है, मैं बता देता हूं, सिंपल सा डायरेक्टली क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। Root two root two multiply by one कितना हो गया, रूट टू हो गया, plus one multiply by two, two हो गया, और नीचे आ गया आपका two multiply by root two. तो इसको भी ऐसे भी करोगे तो भी आंसर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा root two plus two upon two root two. ये डायरेक्टली आप यहाँ पे भी छोड़ सकते हो इसका आंसर, ठीक है। ये आंसर यहाँ पे भी छोड़ोगे तो भी आपको मार्क्स मिलेगा, क्योंकि इसके आगे हम लोग ज्यादा सिंप्लीफिकेशन नहीं कर सकते, करेक्ट है। तो root two plus two upon two root two, this is will be your correct answer. तो इसका जो इवैल्यूएशन होता है वो आधा मार्क्स के लिए या फिर एक मार्क्स के लिए आपको एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत सिंपल होता है। तो अगर एक मार्क्स के लिए पूछता है तो दो एग्जाम्पल पूछा जाएगा, या फिर कभी कभी एक मार्क्स के लिए पूछ देगा तो दो मार्क्स के लिए दो पूछा जाएगा, और, और कुछ नहीं पूछता इसमें, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सेकंड एग्जाम्पल, ठीक है, सेकंड एग्जाम्पल देखो यहाँ पे ध्यान से देखना। कॉसेक 45 डिग्री कितना होता है दोस्तों, कॉसेक, कॉस नहीं है सॉरी कॉसेक है। कॉसेक मतलब क्या होता है, साइन का उल्टा। साइन 45 कितना होता है, साइन 45 कितना होता है बताओ, साइन 45 वन बाय रूट टू, तो उसका उल्टा तो कितना होगा, रूट टू होगा, तो रूट टू का ये हो गया sine cos, sorry cos 45 का रूट टू हो गया, प्लस कॉट 45 कितना होगा, कॉट 45, टेन 45 कितना होता है, टेन 45 कितना होता है, वन होता है, याद है ना कि नहीं, सब एटलीस्ट 90 तक तो याद रख लो। तो टेन 45 वन होता है तो कॉट 45 भी कितना होगा, वन होगा, प्लस टेन जीरो कितना होता है, टेन जीरो, साइन जीरो कितना होता है वन, कॉस जीरो कितना होता है, नहीं साइन जीरो जीरो होता है ना, साइन जीरो जीरो होता है, कॉस जीरो कितना होता है वन, तो one upon zero is nothing but zero, तो टेन जीरो भी जीरो ही होगा, करेक्ट है, बराबर जा रहा हूं मैं, करेक्ट है, एक बार क्रॉस चेक करते जाना, हो सकता है मैं भी गलत हो जाता हूं कभी कभी, ठीक है। चलो अब रूट टू प्लस वन यही हमारा आंसर हो जाएगा, और कुछ नहीं कर सकते इसमें, करेक्ट है। मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूं, root two plus one will be your correct answer, बिल्कुल ठीक है, ये कर सकते हो, करेक्ट है। हम्म चलो ये हो गया हमारा answer root two plus one. Third one, sine thirty कितना होता है, one by two multiply by cos forty five कितना होता है, one by root two multiply by tan three sixty. अब आप देखो टेन टेन थ्री सिक्सटी का तो वैल्यू किसी को याद नहीं है, तो कैसे निकालोगे, जैसे मैंने बताया था सर्कल है, क्वाड्रेंट बना लिया, टेन थ्री सिक्सटी, अब थ्री सिक्सटी डिग्री का मतलब कितना होता है, घूम फिर के वो यहीं आएगा, ठीक है ना, यानी कि जीरो डिग्री और थ्री सिक्सटी डिग्री क्या होगा, को टर्मिनल होगा, तो थ्री सिक्सटी मतलब यहीं पे आएगा, इसका वैल्यू क्या होगा वन कॉमा जीरो, बराबर। अब वन कॉमा जीरो मतलब वाई रिप्रेजेंट करेगा जीरो को, मतलब मेरा साइन थ्री सिक्सटी है ना इज इक्वल टू जीरो और cos three sixty will be equal to one, ठीक है। टेन क्या होता है, साइन अपॉन कॉस, तो मतलब जीरो अपॉन वन, तो zero upon one is nothing but zero, correct है। तो हमारा टेन थ्री सिक्सटी का वैल्यू कितना हो गया, जीरो हो गया, करेक्ट है। समझ में आया कैसे निकाला, समझ में आया? ये सब वैल्यू अगर लर्न कर लोगे तो ज्यादा बेटर है, फिर ये करने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे हमको बताना नहीं होता कि कैसे आ रहा है, यहाँ पे बस वैल्यू डालना है और इवैल्यूएट करना है और कुछ नहीं, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, देखो one by two multiply by one by root two multiply by zero, तो zero multiply by anything will be zero, तो आंसर कितना आ गया, जीरो आ गया, खत्म।
सिंपल, ये हो गया तीन के तीन एग्जांपल्स इवैल्यूएट के, कोई एक एग्जाम में आ सकता है, बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोग कर सकते हो। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। क्लियर है, समझ में आ गया? आगे बढ़ जाते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं, हम देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। फिफ्थ हो गया, अब छठा एग्जांपल देखो। Find all the trigonometric function of angle in the standard position whose terminal arm passes through the point 3 minus 4। अब देखो ये थोड़ा सा क्रिटिकल है, इसमें थोड़ा सा आपका दिमाग लगेगा। कैसे दिमाग लगेगा बिल्कुल ध्यान से समझना कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। सबसे पहले मैं बनाता हूं एक सर्कल अच्छे से। देखो यहां पे मैं एक सर्कल बना रहा हूं, दिख रहा है आपको, और इसमें हम बनाएंगे हमारा क्वाड्रेंट। ठीक है, ये हो गया आपका क्वाड्रेंट। अब मुझे एक बात बताओ, क्या बोल रहा है इसमें, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन निकालने हैं। तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन मतलब sine, cos, tan, cot, sec, cosec, जितने भी वैल्यू है वो सब निकालने पड़ेंगे। लेकिन किसका निकालना है, of angle in the standard position whose terminal arm passes through point 3 minus 4। मतलब हमें दे के रखा है पॉइंट थ्री कॉमा माइनस फोर। अब थ्री मतलब एक्स थ्री है, एक्स थ्री किधर होगा, लगभग समझ लो ये वन होगा, ये टू होगा, थ्री होगा, तो समझ लो मैंने मान लिया कि एक्स मेरा थ्री इधर होगा। ठीक है, मैंने ये क्या मान लिया कि मेरा जो एक्स होगा वो यहाँ पे थ्री होगा और वाई किधर होगा, माइनस फोर, मतलब नीचे नीचे आएगा, तो लगभग वाई मेरा यहाँ पे होगा। तो इसको अगर हम लोग करने की कोशिश करें, मतलब यहाँ का एक एक्स वाला पॉइंट और यहाँ का एक्स वाला पॉइंट, तो एक पॉइंट यहाँ पे लगभग मिल जाएगा हम लोग को, जो कि हो जाएगा दोस्तों three comma minus four. Quadrant system, three comma minus four हमने पॉइंट निकाल लिया। अब देखो, अब असली खेल शुरू होगा यहाँ पे, अब हमारा असली खेल शुरू होगा। थोड़ा समझो एक मिनट, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, जाने दो, वो रफ नहीं हो रहा है। हाँ चलो, ये आ गया हमारा। अब थ्री कॉमा माइनस फोर है, तो मैं क्या करता हूं, तो समझ लो कि ये जो पॉइंट मेरा थ्री कॉमा माइनस फोर का जो आया, उसी पे मेरा एक क्या होगा, हमारा रेडियस टच हो रहा है। ठीक है, अब रेडियस कितना है वो मुझे पता नहीं है, हर बार हम लोग वन सेंटीमीटर लेते थे बाय डिफॉल्ट जो हमने बोला था, लेकिन यहां पे तो दिया ही नहीं है ना, यहां पे हम लोग कुछ नहीं मान सकते। तो मैं एक्चुअल में ये मानूंगा कि इसका सेंटर पॉइंट ओ होगा, इस पॉइंट को मैं पी मान लेता हूं और ये इसको मैं ड्रैग करके ऊपर लेके जाता हूं जो कि 90 डिग्री बनाएगा, और इसको मैं एम मान लेता हूं। इतना मुझे पता है बस, और कुछ नहीं। ठीक है, इसका वैल्यू कितना होगा, ये वैल्यू होगा फोर, सॉरी माइनस फोर, और ये वैल्यू जो होगा वो थ्री है, दिया है ना थ्री कॉमा माइनस फोर। अब मैं क्या कर सकता हूं, मुझे एक चीज पता है, क्या पता है बहुत अच्छी तरीके से, जो कि हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है दोस्तों इसके अंदर, कि मेरा x का वैल्यू यहां पे है थ्री, y का वैल्यू मेरे पास है माइनस फोर। हम एक चीज जानते हैं बहुत अच्छी तरीके से, यहां पे ये होगा रेडियस r, तो अगर मुझे रेडियस r निकालना है तो by using the distance formula three minus zero the whole square plus minus four minus zero the whole square, ये मेरा डिस्टेंस फॉर्मूले से मैंने क्या निकाला, ये रेडियस निकालने की कोशिश की। तो r will be equal to what, three minus zero का स्क्वायर मतलब थ्री का square plus four minus four minus zero का स्क्वायर मतलब माइनस फोर का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा r will be equal to three का स्क्वायर नाइन प्लस माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो nine plus sixteen will be what, r will be answer आ जाएगा अंडर रूट ऑफ 25 तो आर का वैल्यू आ जाएगा दोस्तों प्लस माइनस फाइव, या फिर डायरेक्ट फाइव लिखो, रेडियस है ना इसमें नेगेटिव तो रेडियस होता नहीं, तो डायरेक्ट फाइव लिख सकते हो आप। तो r is equal to five, मतलब मेरा रेडियस यहां से मुझे मिल गया फाइव। अब रेडियस अगर मुझे मिल गया, ये वैल्यू अगर मैं मिल गया, तो हमारा वो साइन थीटा कॉस थीटा वाला कंसेप्ट जो है हम लगा सकते हैं ना। तो यहां पे एक चीज मैं जानता हूं दोस्तों, क्या जानता हूं कि साइन थीटा, ये हमारा एंगल जो बनेगा ये क्या बनेगा, थीटा बनेगा, ये आप सब जानते हो, ये एंगल मेरा थीटा बनेगा। तो अगर मैं यहां से साइन थीटा निकालने की कोशिश करूं तो साइन थीटा का मतलब क्या होता है, आपको मैंने कंसेप्ट पढ़ाया हुआ है नाइन्थ में टेंथ में पढ़ाया हुआ है, क्या, साइन थीटा कॉस थीटा और टेन थीटा, ओ आ ओ ए, ये करेक्ट है, याद है आपको, ओ आ ओ ए मैंने, मैंने जो पढ़ाया था आपको। तो साइन थीटा मतलब ओ होता है, ओ मतलब O upon H, that is opposite upon hypotenuse, ठीक है। तो अपोजिट कौन है यहाँ पे, थीटा का opposite that is PM, PM side upon hypotenuse कौन है यहाँ पे, 90 का opposite that is this side, जिसका नाम है ओपी, ठीक है ना। चलो ओपी बोल दो इसी के साथ कमेंट में, ठीक है। तो ओपी आ गया। अब यहां पे पीएम का जो वैल्यू है मेरे पास कितना है दोस्तों, देखो ये पीएम का वैल्यू कितना है, दैट इज वाई का वैल्यू जो कि है माइनस फोर, तो माइनस फोर अपॉन ओपी का वैल्यू कितना है जो आर है अभी अभी निकाला, जो कि आ रहा है फाइव, तो हमारा आंसर आ गया minus four upon five. This is your correct answer. Sine theta का value minus four by five आपने निकाल लिया, करेक्ट है, minus four by five sine theta आ गया। वैसे आप कॉस थीटा निकाल सकते हो, कॉस थीटा का क्या था, आ ओ आ गया, अभी आ आएगा, आ मतलब ए अपॉन एच, ए मतलब एडजेसेंट, थीटा के बाजू में एडजेसेंट साइड होता है मतलब ओएम, तो OM upon hypotenuse OP again, that is OM का वैल्यू कितना है, दिस वैल्यू, ये ओएम है ना, तो एक्स का वैल्यू थ्री है, तो हमारे पास ओएम का वैल्यू भी थ्री है, ओपी फाइव है, तो थ्री अपॉन फाइव आ गया हमारा कॉस थीटा का वैल्यू। उसके बाद निकालेंगे टेन थीटा, टेन थीटा क्या होता है, sine theta by cos theta होता है। डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन हमें फॉर्मूला पता है ना, हम सीधा फॉर्मूला से जाएंगे ट्रिग्नोमेट्री का यूज करते हुए। साइन थीटा का वैल्यू मेरे पास पता है माइनस फोर बाय फाइव है, कॉस थीटा का वैल्यू है three by five, five five cancel हो जाएगा, तो हमारा आंसर जो आएगा वो आ जाएगा minus four by three. Correct है कि नहीं, करेक्ट है, माइनस फोर बाय थ्री हमारा आंसर आ जाएगा। अब आपने देखो आपको क्वेश्चन क्या पूछा था, आपको पूछा था कि find the all trigonometric function. All मतलब टोटल छह फंक्शन होते हैं ट्रिग्नोमेट्री के, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta. लेकिन अगर आपने साइन थीटा निकाल लिया, कॉस थीटा निकाल लिया, टेन थीटा निकाल दिया, तो आप बचा हुआ जो वैल्यू है कॉट थीटा, सेक थीटा और लास्ट वाला कॉसेक थीटा, ये तीनों निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते? तो ये मैं आप लोग के लिए छोड़ रहा हूं एज ए होमवर्क, जरूर से कर लेना, बहुत इजी है, क्योंकि यार मेन मेन तो मैंने निकाल के दे दिया, बस आपको फॉर्मूला डालना है। साइन कॉट थीटा कैसे निकलेगा, one upon tan theta, sec theta कैसे निकलेगा, one upon cos theta, cosec theta कैसे निकलेगा, वन अपॉन साइन थीटा। बस वैल्यू जो है वो डाल दो, कैलकुलेट करो, आ जाएगा आपका बचा हुआ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का आंसर। समझ में आ रहा है, करेक्ट है कि नहीं, क्लियर है? चलो इसी बात पे OP in the chat, correct है, ओपी आया था हमारा, ओपी के नाम पे कर दो ओपी इन द चैट, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है कितना हो गया, सिक्स हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा सातवां क्वेश्चन। हाँ अब ये लग रहा है क्वेश्चन अच्छा वाला, चलो इसको सॉल्व करेंगे, मजा आएगा। देखो क्या बोल रहा है, if cos theta is equal to twelve by thirteen, cos theta का वैल्यू ट्वेल्व बाय थर्टीन दिए रखा है।
थीटा का जो वैल्यू है it is greater than zero but less than 90, मतलब कहीं ना कहीं जो मेरा थीटा है वो 90 और 0 के बीच में आ रहा होगा, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगा। ये हम लोग को यहां से समझ में आ गया। हमें पूछा है इसका वैल्यू निकालो और इसका वैल्यू, दो अलग अलग चीज दिया। तो सबसे पहले एक चीज हमें दिया हुआ है कॉस थीटा का जो वैल्यू है, देखो यहाँ पे ध्यान से, cos theta is equal to twelve by thirteen दे रखा है। कॉस थीटा का वैल्यू अगर मुझे पता है तो मैं साइन थीटा का वैल्यू निकाल सकता हूं, because we know that sine square theta plus cos square theta is equal to one. तो यानी कि मेरा जो साइन स्क्वायर थीटा होगा will be equal to one minus cos square theta होगा, ठीक है। तो वन माइनस कॉस कितना है ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, मतलब इसका स्क्वायर, ठीक है। तो निकाल लो, तो वन माइनस ट्वेल्व का square one forty four upon one sixty nine, correct है कि नहीं, समझ में आ रहा है। ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, यानी कि ये हो जाएगा one sixty nine minus one forty four upon one sixty nine, and again that will be equal to minus करो कितना आएगा पच्चीस अपॉन वन सिक्सटी नाइन। तो हमारा जो वैल्यू आएगा साइन स्क्वायर थीटा का is equal to पच्चीस अपॉन सिक्सटी वन सिक्सटी नाइन, लेकिन हमें चाहिए साइन थीटा का वैल्यू ना, तो हमें चाहिए साइन थीटा का वैल्यू, इसका मतलब sine theta will be equal to what, under root of पच्चीस अपॉन वन सिक्सटी नाइन, यानी कि हमें साइन थीटा का जो वैल्यू मिलेगा वो मिलेगा plus minus five by thirteen. Twenty five का स्क्वायर रूट फाइव, वन सिक्सटी नाइन का थर्टीन, तो साइन थीटा का वैल्यू आ गया plus minus five by thirteen. लेकिन एक दुविधा अभी भी है कि प्लस लेना है कि माइनस लेना है, वो अभी पता चलेगा। कैसे, हमने अभी अभी पता है, क्या पता है, since theta is equal to that is zero less than theta less than equal to pi by two हमें दिया हुआ है, मतलब थीटा जो है लाइज इन फर्स्ट क्वाड्रेंट, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो all the values are positive in the first quadrant. तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो मेरा साइन थीटा जो होगा वो कितना होगा दोस्तों, फाइव बाय थर्टीन होगा। तो यहां से हम लोग ने साइन थीटा का वैल्यू निकाल लिया। इतना समझा, साइन थीटा हमने निकाल लिया। अभी तक सिर्फ साइन थीटा निकाला है। देखो अब साइन थीटा निकालने के बाद जो हम लोग अगला काम करेंगे जो कि हमें प्रूफ करना है वो सीधा सीधा लेंगे। देखो यहां पे ये इसका वैल्यू निकालना है, क्या है ये वैल्यू, जो कि है sine square theta minus cos square theta upon two sine theta cos theta, ठीक है, two sine theta multiply by cos theta, इसका वैल्यू मुझे निकालना है। तो जो वैल्यू मुझे पता है सबसे पहले मैं वो डाल सकता हूं कि नहीं। देखो यहाँ पे ध्यान से क्या वैल्यू दिया है हम लोग को यहाँ पे, देखो sine square theta, sine theta का भी वैल्यू निकाला हमने फाइव बाई थर्टीन निकाला, साइन थीटा का वैल्यू फाइव बाई थर्टीन निकाला, तो साइन थीटा का वैल्यू क्या है फाइव बाय थर्टीन, इसका स्क्वायर क्योंकि ये साइन स्क्वायर थीटा है, माइनस कॉस का थीटा वैल्यू हमको दिया हुआ है ट्वेल्व बाई थर्टीन है, तो ट्वेल्व बाई थर्टीन का स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा हो गया, upon two multiply by sine theta कितना है फाइव बाई थर्टीन है, और मल्टीप्लाई बाय कॉस थीटा कितना है ट्वेल्व बाय थर्टीन है। अब देखो वैल्यू कैलकुलेट करो, बस हमारा आंसर आ जाएगा फाइव स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर अपॉन थर्टीन का square one sixty nine whole divided by two multiply by five ten, ten multiply by twelve is one twenty, और नीचे आ जाएगा थर्टीन मल्टीप्लाई बाय थर्टीन यानी वन सिक्सटी नाइन। इतना समझा। अब देखो ध्यान से यहां पे करता हूं, twenty five upon one sixty nine minus one forty four by one sixty nine, 169 169 डिनोमिनेटर में कॉमन है तो क्या हो जाएगा 25, यहाँ पे करता हूं, इधर देखो एक स्टेप आपका यहाँ पे लिखता हूं, यहाँ पे जगह है ना हमारे पास, यहाँ पे क्या हो जाएगा 25 minus one forty four upon one sixty nine whole divided by 120 upon 169। अब इससे होगा क्या, 25 माइनस 144 करोगे तो माइनस 119 आ जाएगा, तो करके देख लो, 25 में से 144 माइनस करो तो 144 माइनस 25 is nothing but 119, लेकिन माइनस में आएगा अपॉन 169, और ये ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा 169 अपॉन 120। यहाँ पे 169 169 कैंसिल, तो हमारा आंसर आ गया माइनस एक सौ उन्नीस अपॉन एक सौ बीस। खत्म कहानी। तो हमारा जो आंसर पूछा था हमें, ये इतना लंबा चौड़ा sine square theta minus cos square theta upon two sine theta cos theta का वैल्यू कितना आया, माइनस 119 अपॉन एक्स 120। तो ये हो गया सबसे पहला आंसर। तो सबसे पहला मतलब दो चीज पूछा है इसमें, एक तो ये पूछा है आपको और दूसरा ये पूछा है one upon tan square theta. तो one upon tan square theta हम लोग अगले स्लाइड में निकालते हैं। तो हमें क्या पूछा अगला value, one upon tan square theta, इसका वैल्यू निकालना है। लेकिन इसको निकालने के लिए हम लोग सबसे पहले टेन थीटा का वैल्यू निकालेंगे। टेन थीटा का मतलब क्या होता है, sine theta by cos theta. देखो ध्यान से, साइन थीटा का वैल्यू अभी अभी हमने निकाला है, साइन थीटा का वैल्यू है five by thirteen, cos theta का है ट्वेल्व बाई थर्टीन। तो five by thirteen upon twelve by thirteen, thirteen thirteen cancel, मतलब हमारा आंसर कितना आएगा five upon twelve. Tan theta का वैल्यू कितना आएगा, फाइव बाई ट्वेल्व आएगा, करेक्ट है कि नहीं? टेन थीटा का वैल्यू कितना आएगा, फाइव बाई ट्वेल्व। तो ये आ गया टेन थीटा का वैल्यू। हमें चाहिए one upon tan square theta, तो one upon tan square theta का वैल्यू चाहिए, तो one upon five upon twelve का स्क्वायर, यानी कि one upon twenty five upon one forty four. तो इसका उल्टा कितना हो जाएगा, उधर जाएगा तो ये 144 ऊपर नीचे आ जाएगा 25, तो 144 upon 25 will be your correct answer and हमारा आंसर बिल्कुल परफेक्ट आया है, करेक्ट है। तो this is your exact answer. तो हमारा जो 1 अपॉन टेन स्क्वायर थीटा का वैल्यू जो पूछा था ये भी हमने निकाल लिया, जो कि है 144 अपॉन 25, ठीक है, क्लियर है। तो ये हो गया हमारा कौन सा, सातवां क्वेश्चन I guess, ठीक है, सातवां हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आठवां क्वेश्चन, एंड ये आखिरी क्वेश्चन है हमारे इस चैप्टर का, I mean to से इस प्रैक्टिस सेट का एक्सरसाइज 2.1 का आखिरी क्वेश्चन है। वैसे नौवां भी है लेकिन वो आपके लिए होमवर्क है क्योंकि सिमिलर है जो ऐसा टाइप का हमने कराया है, ठीक है। तो चलो इसको सॉल्व कर लेंगे और आज का लेक्चर स्टॉप करेंगे, ठीक है। क्या बोल रहा है, using table evaluate the following. देखो इवैल्यूएशन ही है, नथिंग बट इवैल्यूएशन। क्या है, 4 cot 45 degree minus sec square 60 degree plus sine 30 degree, बस इतना वैल्यू आपको निकालना है। Again 4 multiply by cot 45, cot 45 value कैसे निकलेगा, जब आपको 10 का पता हो, और 10 का कब निकलेगा, जब साइन अपॉन कॉस हो, तो साइन अपॉन कॉस किसका, 45 का, तो साइन अपॉन कॉस 45 का मतलब 10 का वैल्यू 1 होता है, तो 10 का उल्टा 1 अपॉन 1 यानी कि 1, कॉट 45 का वैल्यू कितना होगा, 1 होगा, तो 4 मल्टीप्लाई बाय 1 हो गया। ये सब दिमाग में चलना चाहिए कैलकुलेशन, इतना फास्ट कर लो प्रैक्टिस, इतना मेमोराइज कर लो। मुझे कैसे आता है, मैं थोड़ी प्रॉपर मैथ्स का टीचर हूं, लेकिन फिर भी आपको इतने सालों से पढ़ा रखी हूं, प्रैक्टिस कर करके आया है, ठीक है। तो ये चीज समझ लो। तो 4 मल्टीप्लाई बाय कॉस कॉट 45 का वैल्यू कितना होता है, 1 होता है, माइनस सेक 60 का वैल्यू मुझे याद नहीं, समझ लो, लेकिन सेक किसका उल्टा है, कॉस का उल्टा होता है। सेक किसका उल्टा होता है, कॉस। तो कॉस 60 का वैल्यू आपको पता है क्या, कॉस 60 का वैल्यू होता है 1/2, तो 1/2 का उल्टा कितना हो जाएगा, 2, मतलब हमारा सेक 60 का वैल्यू है 2 और इसका स्क्वायर हो जाएगा प्लस साइन 30 मतलब 1/2 होता है, ये आप जानते ही हो।
ठीक है। चलो तो 4 मल्टीप्लाई बाय 1 इज 4, माइनस 2 का स्क्वायर होता है 4 प्लस 1 बाई 2, 4 माइनस 4 कैंसिल, तो हमारा आंसर कितना आया 1 by 2, this is your final answer, खत्म कहानी। तो ये हो गया हमारा इवैल्यूएशन। कितना इजी था वैसे। इसका सेकंड और नौवां एग्जांपल ये आप लोग के लिए मैं छोड़ रहा हूं एज ए होमवर्क। तो बस अच्छे तरीके से आपको प्रैक्टिस करना है। ये पूरा एक्सरसाइज नंबर 2.1 इसी के साथ होता है कंप्लीट। वैसे इस चैप्टर में और भी बहुत सारे बेहतरीन एक्सरसाइज है और बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट है जो हम बारी बारी से लेक्चर बाय लेक्चर आपके लिए लाएंगे। तो इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त करता हूं। Thank you so much guys for watching this video and उम्मीद करता हूं ये एक्सरसाइज पूरा आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो चलो ये वीडियो आपको कैसा लगा है कॉमेंट करके बताना और अपनी राय और सजेशंस आप दे सकते हो हमें, जो भी आपको बोलना है। और अगर ये वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना दोस्तों। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो यार अब 1 मिलियन जो है ना वो अब आपके हाथों में है दोस्तों। फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों को भी बोलो शेयर करके यार फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है गाइस। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू फ्रेश और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.